हेलो दोस्तों, welcome to our channel Zindagi welcome. मैं हूं डॉक्टर नेहा शर्मा और आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं कि मैं अपने baby के साथ फुल डे कैसे स्पेंड करती हूं, मेरा फुल डे रूटीन। तो सुबह उठते ही सबसे पहले मैं अपनी बालकनी में आके गर्म पानी पीती हूँ। मौसम अभी फ़िलहाल थोड़ा ठंडा रहता है लेकिन अच्छा लगता है, बहुत शांति होती है सुबह सुबह यहाँ पे। तो यही I think जो टाइम होता है सुबह का कुछ देर के लिए जब मैं अकेली होती हूँ और अपने आप के साथ टाइम स्पेंड करती हूँ। बाकी एक बार baby उठ जाए उसके बाद बस काम स्टार्ट हो जाते हैं और फिर दिन कब निकल जाता है पता ही नहीं लगता। तो बस अब मैं फ्रेशन अप होते ही आ गई हूँ किचन में। हस्बैंड अभी ऑफिस जाने वाले हैं तो मैं उनका टिफ़िन बना रही हूँ, उसके लिए रोटियाँ वगैरह बना रही थी। तो पहले मैं उनका और मेरा ब्रेकफास्ट बना लेती हूँ हमेशा। ये देखिए मीकू भी यहाँ उठ गया है और उठते ही पहले तो मैं इसे पानी पिलाती हूँ और अब लेकिन ये दूध पिला रही हूँ, मैं इसको दूध पिलाते हुए शूट कर रही हूँ। मैं अपना भी दूध पी रही थी तो साथ में जब मैं पीती हूँ तो उसका भी ये छोटा सा ग्लास है मेरे पास, तो वो उससे भी उसको भी पिला देती हूँ दूध। वो मेरे साथ ही हर चीज़ मतलब उसको <laughs> हैबिट हो गई है कि अगर मैं कुछ पी रही हूँ तो उसे भी पीना है, मैं कुछ खा रही हूँ उसे भी खाना है। अब हस्बैंड ऑफिस जा रहे हैं तो वो देखिए हमें आए हैं यहाँ पे बाय करने के लिए और मीकू उनको ही देख रहा है कि अब पापा जा रहे हैं।
बाय कर दो पापा को, बाय कर दो, बाय बाय कर दो, बाय बाय पापा।
बाय कभी कभी कर देता है और कभी कभी नहीं करता है, तो बस इसके मूड के ऊपर है। लेकिन बाकी चीज़ें जो कुछ सिखाते हैं इसको तो थोड़ा थोड़ा सीखने लग गया है, अब रिस्पॉन्ड करने लग गया है। अब मैं यहाँ पे मीकू का ब्रेकफास्ट बना रही हूँ। आज मैं उसके लिए दूध वाली मीठी सूजी बना रही हूँ। मीकू रोज़ नौ बजे के आसपास ही उठता है, सवा नौ साढ़े नौ ऐसे, और उसके उठने के थोड़ी देर बाद ही हस्बैंड ऑफिस चले जाते हैं। तो बस जैसे ही वो उठता है काम स्टार्ट हो जाता है, साथ में किचन का काम और उसको भी साथ में देखना, क्योंकि अब अकेला बिल्कुल रहता नहीं है ये, इसकी एक नज़र मेरे ऊपर ही रहती है। यहाँ हम कर रहे हैं ब्रेकफास्ट। देखो साथ में मैंने भी अपना भी ब्रेकफास्ट बना ही लिया था पहले और इसका भी बना दिया था इसलिए ताकि वो भी मेरे साथ ही खा ले। तो बस ब्रेकफास्ट वगैरह करते करते हमें दस साढ़े दस ऐसे हो ही जाते हैं। और ब्रेकफास्ट हो गया था तो अब थोड़ी धूप भी निकल गई थी, तो सुबह जो कपड़े धोए थे वॉशिंग मशीन में अब वो लेकर आई हूँ मैं यहाँ बालकनी में सुखाने के लिए। और एज़ यूजुअल मीकू भी यहाँ मेरे साथ ही है। अभी आपको मैं दिखाऊंगी वो क्या कर रहा है। ये देखिए बालकनी में भी इसे घूमना होता है और तुलसी के पौधे के पत्ते तोड़ रहा है ये, जो आजकल इसका फेवरेट काम है बालकनी में आते ही। उसको बहुत बार मैं रोकती भी हूँ, लेकिन जैसे ही उसे ध्यान आता है वो बस तुलसी के पौधे के पास आता है और उसे टच करने लग जाता है। इसको भी बहुत मज़ा आता है बालकनी में, धूप भी आई होती है और हवा भी चल रही होती है, तो ये खुश रहता है बालकनी में आके। तो अब मैं यहाँ मीकू की मालिश करने के लिए आई थी और इसके कपड़े ही निकाल रही हूँ, लेकिन ये देखो विंडो में खड़ा रहता है, इसको विंडो से हटाना ना बड़ा ही मुश्किल हो गया है। वहाँ आते ही ये विंडो पे जाके खड़ा हो जाता है और फिर रोता है अगर वहाँ से हटाओ तो। तो मैंने यहाँ पे ये ड्राई शीट बिछा ली है और मैं मीकू की मालिश स्टार्ट कर दी है।
ऑलमोस्ट मैं रोज़ 10 से 15 मिनट की उसको कोकोनट ऑयल से मालिश करती हूँ। मैं आपको फुल मालिश की वीडियो कभी और किसी और वीडियो में दिखाऊंगी, अभी मैं बस आपको ऊपर ऊपर से दिखा रही हूँ कि मैं कैसे मालिश करती हूँ उसको। तो मीकू की मालिश कंप्लीट होते ही मैंने उसको फिर से कपड़े पहना दिए थे, क्योंकि अब थोड़ा ठंडा मौसम है तो मैं उसे बिना कपड़ों के नहीं छोड़ती हूँ ज़्यादा देर। और अब मैं उसे नीचे वॉक के लिए भी ले जाने वाली हूँ। मैंने तो नहा लिया था और चेंज भी कर लिया है, तो अब मैं बस रेडी हो रही हूँ और लेके जाऊँगी इसको नीचे वॉक पे। थोड़ी देर धूप में भी रहता है वहाँ, अच्छा लगता है इसको। मीकू को बहुत अच्छा लगता है नीचे जाना, फ्रेश एयर में, खुले में, उसको इंजॉय बहुत करता है वो, दिन में भी और शाम को भी। तो मेरी कोशिश रहती है कि मैं इसे दोनों टाइम ले आऊँ। अब हम आ गए हैं घर। ऑलमोस्ट आधा घंटा मैंने उसको नीचे घुमाया और अब साढ़े ग्यारह के आसपास टाइम हो रहा है, मैं उसको ले आई हूँ ऊपर। आधा घंटा घुमा के मेरी भी उसके साथ वॉक हो जाती है ब्रेकफास्ट के बाद। मैं यहाँ पे गीज़र ऑन कर रही हूँ और जब तक पानी गर्म होता है और उसके बकेट में पानी भरता है तब तक मैं यहाँ पे सब कुछ ये जो उसने बिखेरा हुआ है पूरे रूम में, सारे घर में, सो वो सब कुछ मैं यहाँ समेट रही हूँ। मेड आती है बारह बजे के अराउंड, तो उसके आने से पहले मैं यहाँ सब समेट देती हूँ, क्योंकि अब एक बार ये नहा लेता है तो ये नहाते ही मुझे इसे सुलाना होता है, तो तब फिर टाइम नहीं मिलता है। तो मैं इसलिए उसके आने से पहले ही ये सब कुछ क्लियर कर देती हूँ ताकि उसे झाड़ू पोछा करने में कोई दिक्कत ना हो।
I hope आज की मेरी इस वीडियो से काफ़ी लोगों को ये आइडिया तो लग ही जाएगा कि घर पे रहना, घर संभालना और वो भी बच्चे के साथ, उसको भी संभालना और घर के काम भी मैनेज करना कोई आसान काम नहीं है। ये एक्चुअली काफ़ी मुश्किल काम है, स्पेशली फॉर those women जो अकेले ही ये दोनों चीज़ें मैनेज करती हैं, घर संभालना भी और बेबी को संभालना भी।
एंड।
तो सीरियसली ये इतना आसान काम नहीं है। आप देख ही सकते हैं कि जब से मैं उठी हूँ तब से ही मैं लगी हुई हूँ। मैंने बिल्कुल ऑनेस्ट रूटीन मेरा आज शेयर किया है और वो भी उस दिन का रूटीन जिस दिन मेरे हस्बैंड ऑफिस में हैं, क्योंकि छुट्टी वाले दिन का रूटीन मैं उसे अपना रियल रूटीन नहीं कहूँगी, क्योंकि जिस दिन हस्बैंड की छुट्टी होती है वो घर पे होते हैं, तो ये इन कामों में से काफ़ी सारे काम वो कर देते हैं, वो मेरी बहुत हेल्प कर देते हैं सैटरडे संडेज़ को। तो सैटरडे संडे का रूटीन थोड़ा अलग होता है। ये वीकडेज़ का रूटीन मैं शेयर कर रही हूँ, मंडे टू फ्राइडे का, जब मैं अकेली घर पे रहती हूँ सुबह से शाम तक और बाकी सब कुछ मैनेज करती हूँ और मीकू की कैसे मैं केयर करती हूँ साथ साथ में, तो वो सब मैं आज शेयर कर रही हूँ। तो ये रूटीन पिछले दस महीने से रेगुलर चल रहा है, ऑलमोस्ट सेम ही चल रहा है, टाइमिंग्स थोड़ी ऊपर नीचे हो जाती हैं लेकिन सेम रूटीन चल रहा है सीरियसली जब से बेबी लाइफ में आया है। एंड ऑनेस्टली मैं इस टाइम को, इस रूटीन को बहुत इन्जॉय करती हूँ। मतलब जितना मुझसे हो पाता है मैं उसे इन्जॉय भी करती हूँ और साथ साथ में अपना बेस्ट करने की कोशिश करती हूँ मीकू के लिए एटलीस्ट, कि मैं जो भी करूँ, जैसे भी उसके साथ टाइम स्पेंड करूँ, सब अच्छा रहे, सब अच्छे से चले, वो भी खुश रहे और मैं भी उसके साथ खुश रहूँ।
सो, नहला दिया है मैंने उसको और अब मैंने उसे टब में लिटाया है उसको हेड बाथ देने के लिए, क्योंकि ना वो बैठ के सिर पे पानी डालने ही नहीं देता है, रोने लग जाता है बहुत ज़्यादा जब उसके मुंह पे पानी लग जाए तो। सिर पे पानी डालने के लिए मैं उसे लास्ट में हमेशा टब में लिटा देती हूँ और उसके बाद ही उसकी बात कंप्लीट होती है। हाँ, मैं उसे हेड बाथ रोज़ देती हूँ, शैम्पू रोज़ नहीं करती, शैम्पू सिर्फ हफ्ते में दो बार करती हूँ, लेकिन सिर पे पानी मैं उसको रोज़ ही डालती हूँ। हेड बाथ देने से बच्चा काफ़ी रिलैक्स हो जाता है और उसके बाद वो काफ़ी अच्छी नींद सो जाता है रिलैक्स होके। सो मीकू का ये रूटीन है रेगुलर ही कि वो नहाने के बाद सो जाता है, क्योंकि उससे पहले वो तीन चार घंटे पूरा खेला होता है, उसने मालिश करवाई होती है, तो थक भी जाता है वो नहाने के बाद और रिलैक्स हो जाता है, तो अच्छी नींद आ जाती है उसको। अब मैं उसको यहाँ पे उसका ये बाथरोब पहना रही हूँ। ये बाथरोब फ़र वाला है तो ये थोड़ा सा गर्म रहता है और इस सीज़न के लिए बहुत सही है ये मीकू के लिए। तो मैं टा-, गीले टावल में इसको सुलाने से अच्छा है कि मैं इसको वो पहना के फिर सुला देती हूँ। देखिए मीकू अब सो गया है और अब मैं आई हूँ किचन में। आप गेस कर सकते हैं कि मैं क्या करने आई हूँ। मैं आई हूँ अभी यहाँ पे चाय रखने। आफ्टर ब्रेकफास्ट वाली ये मेरी चाय है जो मैं अब पी रही हूँ। ऑलमोस्ट I think साढ़े बारह बज चुके होंगे। तो ये मेरी चाय फ़िक्स होती है सुबह की। पता ही नहीं लगा मुझे चाय की ये हैबिट कब पड़ गई कि मुझे सुबह एक बार चाय पीनी है। रिलैक्स होती हूँ मैं इस टाइम पे, मीकू सो जाता है तो ये मुझे थोड़ा सा मी टाइम मिलता है। तो मीकू जब सो रहा होता है तब मुझे अगर कुछ यूट्यूब का काम करना है, कोई वीडियो बनानी है या एडिटिंग करनी है तो मैं इस टाइम पे वो काम कर लेती हूँ। या अगर कभी मैं ज़्यादा थक जाऊँ और मुझे नींद आ जाए तो मैं उसके साथ ही सो भी जाती हूँ। ये देखिए माशा अब उठ गए हैं, अंगड़ाइयाँ चल रही हैं। आज मेरे को दो घंटे सो गया था तो उन दो घंटे में मैंने भी थोड़ा सा रिलैक्स कर लिया था। मैं भी आधा घंटा सो गई थी और किचन के बाकी के काम मैंने तब तक कर लिए थे जब तक वो सोया। अच्छे से नींद पूरी हुई है मीकू की, इसलिए मूड इसका अच्छा है और अब ये खुश-खुश रहेगा, खेलेगा चार पाँच घंटे। अब मीकू की ना एक नैप कम हो गई है, सिर्फ एक बार ही सोता है वो। तो ये मैंने दाल भिगोई हुई थी, दाल चावल बनाए थे आज मैंने मीकू के लिए, तो वो बना लिए, खा लिए। तो ये आफ्टर लंच का मैं आपको दिखा रही हूँ कि कपड़े सारे सूख गए थे और अब मैं उन्हें फ़ोल्ड कर रही हूँ। फ़ोल्ड करके जो मीकू के कपड़े हैं वो अलग से रखती हूँ मैं उसकी कबर्ड में। ये मीकू की छोटी सी अलग से कबर्ड है जहाँ पे सिर्फ उसके कपड़े, उसका सामान रखा जाता है। तो यहाँ पे मैं वही रख रही हूँ और तब तक वो भी वहाँ खेल ही रहा है। जब तक मैं यहाँ से सारे कपड़े क्लियर करूँगी बेड से तब तक मीकू थोड़ा अकेले में अपने आप से ही खेल रहा है। यहाँ पे ही है वो, इसी रूम में, अकेला अलग से तो नहीं छोड़ती हूँ मैं उसको, रखती हूँ अपने साथ साथ ही, पर उसके मूड पे डिपेंड करता है अकेला खेलना है या उसे मेरी कंपनी चाहिए साथ में। तो अब मैं लग गई हूँ उसके साथ खेलने क्योंकि उसको टाइम स्पेंड करना है। ये देखिए हम दोनों का आजकल ये फेवरेट गेम बना हुआ है, बॉल से पासिंग पास खेलना। काफ़ी लोग आप में से मुझसे पूछ रहे हैं कि मैं मेरा वेट लॉस कैसे हो रहा है आफ्टर डिलीवरी, मैंने इतना वेट लॉस कैसे कर लिया। आपको आज की इस वीडियो से तो पता चल ही जाएगा कि वेट लॉस का मेन रीज़न क्या है। सारा दिन इधर से उधर घूमते रहना मीकू के पीछे पीछे और फिर उसके साथ खेलना भी, उसके जितनी एनर्जी तो हमारे अंदर है नहीं, तो हमारा तो भाई वेट लॉस हो रहा है इसके साथ खेलते कूदते ही।
अच्छा हाई फाई कर दो hi fi ओ ओ ओ hi fi hi fi hi fi.
अब मैं मीकू को चलना सिखा रही हूँ। मैं रोज़ थोड़ी बहुत उसको प्रैक्टिस कराती हूँ चलने की। मेरा मन है कि वो अपने बर्थडे से पहले चलना सीख जाए, देखते हैं बट चलता है कि नहीं। लड़कों का माइलस्टोन वैसे थोड़ा लेट ही आता है, बट दैट्स ओके, अगर चल लेता है तो भी ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं। तो अब मैंने इसको यहाँ स्वेटशर्ट पहना दी है। शाम का टाइम हो गया है साढ़े पाँच बजे के आसपास, तो अब मैं लेके जाने वाली हूँ इसको रेडी करके इवनिंग वॉक के लिए। बहुत अच्छा मौसम होता है यहाँ पे, शाम के टाइम भी हवा भी चल रही होती है, ज़्यादा ठंड भी नहीं होती है, तो इवनिंग वॉक के टाइम तो मुझे भी बड़ा मज़ा आता है। शाम को नीचे बाकी बच्चे भी खेल रहे होते हैं तो मीकू उनके साथ भी बहुत इंजॉय करता है उनको देख के हुए। देखिए आते ही इसने क्या कर दिया है, सारे आलू प्याज की जो मेरी रैक थी वो गिरा दी है और अब उनके साथ खेल भी रहा है। पता नहीं इसको ऐसे उल्टे सीधे कामों में क्या मज़ा आता है। तो बस अब मैं लग गई हूँ सफाई पे और ये सब कुछ वापस से सेट कर रही हूँ। सुबह से शाम इन सब कामों में हो गई है। तो मैंने अपना शाम तक का रूटीन शेयर किया है। मैं अपना नाइट रूटीन आपके साथ फिर कभी किसी और वीडियो में शेयर करूँगी, क्योंकि अब बस हस्बैंड के आने का टाइम हो गया है, तो अब मेरा थोड़ा रिलैक्सिंग टाइम आ जाता है जब हस्बैंड वापस आ जाते हैं ऑफिस।
आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। Bye bye guys, take care.